आज 3 सितंबर को आपका जन्मदिन है और मैं इसे लेकर बहुत उत्साहित हूँ मैंने काफी सोचा कि आपको क्या उपहार दे सकता हूँ पर कोई नतीजा नहीं निकला मैं आपको जन्मदिन पर क्या दे सकता हूँ इस बारे में कृपया आप मेरा मार्ग दर्शन कर सकते हैं देखे जन्मदिन का उत्साह तब होता है जब आप शायद 16 या 18 के हूँ क्योंकि आपको अपना ड्राइविंग लाइसेंस मिल सकता है आप खुद भूमते हैं क्योंकि आप 18 के हो गए हैं तो आपकी मा नहीं पूछ सकती तुम कहां गए थे इतनी देर तक तुम कहां थे क्योंकि मैं 18 का हूँ तो वो जन्दिन शायद उत्साह वाले थे तब मेरा ध्यान नहीं जाता था कि मेरा जन्दिन कब है क्योंकि मैं कहीं और होता था और मुझे पता नहीं होता था अब एक खास उम्र के बाद जन्दिन आपके लिए उड़ जाने की उल्टी गिंती जैसे होते हैं तो आप क्या करेंगे वैसे भी चलिए मैं इसका इस्तिमाल करता हूँ क्योंकि आप कुछ करना चाहते हैं मेरी रुची उनमें है जो कुछ करना चाहते हैं मेरे लिए नहीं पर आपकी कुछ करने में रुची है क्योंकि आप पूछ रहे हैं ये सवाल भारत से आया है या यहां से है आपको पता नहीं ठीक है वैसे आप ये कर सकते हैं कि हम सोच रहे हैं कि 3 सितंबर को नदी पुनर जीवन दिवस कैसे बनाया जाए नदी अभियान 3 सितंबर को छेड़ा गया था वो, इसलिए था ये अपने जन्म दिन की पार्टी से बचने की योजना थी कावेरी पुकारे को भी 3 सितंबर को ही शुरू किया गया था और कावेरी पुकारे जैसे आपने गौर किया हूँ जैसे आप जानते हैं मैं रोज भारी बारिश में मोटर साइकल पर सवार होने के कारण बहुत भीग जाता था तो पिछली बार मेरा जन्म दिन वाकई भेगोने वाला जन्म दिन था क्योंकि हम कूर्ग में थे और मौनसून उस समय पूरे जोर पर था और आप मेंसे जिन लोगों ने पश्चिमी घाट का मौनसून नहीं देखा है आपको किसी दिन जरूर देखना चाहिए ये बारिश की चादर जैसी होती है जैसे आप मूसलाधार शब्द जानते हैं उस मौके के लिए सबसे उपयोक्त है ये बारिश की बूंदे गिरने जैसा नहीं है ये बारिश की चादर गिरने जैसा है और तब हम मोटर साइकल चला रहे थे ये मेरी 20 की उमर के आसपास जैसा था जब मैं वैसे हालातों में मोटरसाइकल पर लगातार घूमता रहता था इस साल हम कोशिश कर रहे हैं कि धीरे धीरे इसे नदी पुनर जीवन दिवस के रूप में स्थापित किया जाए इसके एक हिस्से के रूप में हम बातचीत करेंगे भारत सरकार के पर्यावरण मंत्राले के केंद्री मंत्री के साथ लाइव बातचीत होगी ऐसा इसलिए है क्योंकि महामारी के बावजूद कावेरी पुकारे एक जबरदस्ट सफलता बन गया है ये सोचकर कि महामारी हमारे काम पर असर डाल सकती है हमने अपने लक्ष थोड़े कम कर दिये थे लेकिन हमारे असाधारन स्वायम सेवियों के समर्पन और प्रतिबद्धता स्थानी किसानों का उत्सा और सबसे बढ़कर जो सहरा राज्य सरकार ने किसानों को सबसेडी के रूप में दिया और करनाटक राज्य वन विभाग ने जो बहुत बड़ी संख्या में पौधे प्रदान किये उसके कारण 1.1 करोड पेड इस साल नेजी जमीनों पर लगाए जा चुके हैं आपको ये समझना चाहिए किसान उचे मूले के लकड़ी के पेड़ लेकर अपनी जमीन पर लगा रहे हैं इसका मतलब है कि वो कायम रह सकेंगे क्योंकि चार साल तक जीवित रहने वाले हर पेड़ के लिए एक सबसिडी है कुछ आर्तिक साहता उपलब्थ है इसके अलावा मैंने भारत के युवाओं का आभान किया कि अपने जीवन के तीन साल अगर आप इसके लिए समर्पित करते हैं तो हम नदियों को पुनर जीवित कर देंगे वो कहने के लिए एक बड़ी बात थी तो तीन सा से थोड़े अधिक युवाँ आगे आए कई ने तो अपनी अच्छी नौकरियों से इस्तीफा दे दिया कुछ ने अपनी पीएजडी बीच में छोड़ दी उन में से कुछ पढ़ाई छोड़ ही चुके थे वो युनिवर्सिटी में ठीक से फिट नहीं हो रहे थे वो युनिवर्स को ही खोज रहे थे तो तीन सा से अधिक लोगों ने इस मकसद के लिए तीन साल के लिए अपने जीवन समर्पित कर दिये अब ये मेरी जिम्मेदारी और दायत तो है कि ना सिर्फ किसान ही बलकि सबसे बढ़कर कावेरी और दुनिया के कई संगठन जो सभी इस प्रोजेक्ट की और बड़ी आशा से देख रहे हैं निराश नहों क्योंकि पहले कभी ऐसी कोई चीज नहीं की गई है दुनिया के विभिन संगठनों के कई नेताओं ने मुझसे बार बार कहा है सद्गुरू अगर आप इसे सफलता पूर्वक कर दिखाते हैं तो ये दुनिया के उश्न कटिबंध इलाकों की और इस वज़े से पूरी दुनिया की काया पलटने वाली चीज होगी क्योंकि शायद आप जानते हों उश्न कटिबंधी धर्ती पर लगाया गया एक पेड 33 डिग्री अक्षांस के उपर लगाया गया पेड से कारबन सोखने में और जलवायू परिवर्तन को ठीक करने में लगबग 6 से 8 गुना ज्यादा असरदार होता है तो वो इसे सब कुछ बदलने वाली चीज मान रहे हैं तो हम असफल नहीं होना चाहते हैं हम जीतना चाहते हैं क्योंकि ये हमारे बारे में या हमारे जो कुछ सौ लोग इस पर काम कर रहे हैं उनके बारे में नहीं है और जैसा आप जानते हैं कावेरी पुकारे के लिए योगदान, इसके लिए 42 रुपए प्रतिपेड का आवान जब दिया गया था, तो योगदान 122 देशों से प्राप्त हुए थे, और उनमें से 82 प्रतिशत लोगों का एक संस्था के रूप में ईशा से कोई लेना देना नहीं था, वो बस आम लोग थे, तो उत्साह का स्तर ऐसा है, और जो भरोसा उन्होंने हम पर दिखाया है, सबसे बढ़कर किसान, क्योंकि उनका जीवन पिछले 50 सालों में बिलकुल अच्छा नहीं रहा है, यानि पिछले 22 सालों में 3 लाग से ज्यादा किसानों ने आत्महत्या कर ली है, लोग मुझसे पूछते रहते हैं, सद्गुरू, आपने ये मकसद क्यों उठाया, इसके प्रती इतना जुनून क्यों है, मैंने कहा, अगर 3 लाग किसानों की आत्महत्या आपको कुछ करने के लिए नहीं उकसाती, तो मैं नहीं जानता क्या, मैं नहीं जानता फिर हम और कि इस चीज का इंतजार कर रहे हैं, शायद हमारे पास हर किस्म की आपदा का आदी बनने का तरीका है, कृपया ये समझिए, एक भयानक स्थिती का आदी बन जाना रूपांतरन नहीं है, ये आजादी नहीं है, ये बस जीवन का आलसीपन है, आप अपने चारों और लोगों क आपको मरते देखने के आदी हो गए हैं, आठीक है, वो मरते हैं, आप आध्यात्मिक रूप से विक्सित हैं और आपको कुछ नहीं चूता, ऐसा बिल्कुल नहीं है, नहीं, आपको कुछ इसलिए नहीं चूता क्योंकि जीवन ने आपको नहीं चूआ है, जीवन को आपको अब जब कि ये हो चुका है, और आप उसे हर साल मनाने में विश्वास करते हैं, तो चलिए इसका अच्छा उप्योग करते हैं, काविरी पुकारें। पुकारें से किसी को भी इंफेक्शन नहीं लगा है, टेस्ट में अभी तक कोई भी पॉजिटिव नहीं आया है, लेकिन जिस तरह से ये फैल रहा है, कौन जानता है, पर वो अपने जीवन को खत्रे में डाल कर चीजें कर रहे हैं। किया होता, हमें किसी का भी जीवन मांगने का कोई हक नहीं है। तो उस संदर्ब में अब मुझे आप मिल गए हैं, जो मेरे जन दिन पर कुछ करना चाहता है। करने को बहुत कुछ है, आप उसमें से कितना कर सकते हैं, कृपया, आप उतना जरूर कीजिए। क्योंकि कल देर रात, कावेरी कॉलिंग के पैनल से मेरी बात हुई थी, वो सभी अपना सर्वश्रेष्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप इस प्रोजेक्ट के विशालता को समझें, ये 83,000 वर किलोमीटर का इलाका है। 52,000,000 किसान और तमामों संघर्ष और परपार करने को सीमाए हैं। इसके लिए लगातार धक्का लगाने जैसी स्थिती है। और आपको ओठ खड़े होने, योजना बनाने और पौधे लगाने के लिए जो समय मिलता है, वो बहुत चुनोती पून प्रक्रिया है। पौधों को तयार करने में कम से कम 8 महीने लगते हैं। कम से कम 8 महीने, 10-11 महीने तक लगते हैं। उन्हें लगाना मौनसून के 2 महीने के दौरान हो जाना चाहिए। एक दूसरा, एक छोटा मौनसून भी होता है, जिसे उत्तर पूर्वी कहते हैं, साल में थोड़ी देर से होता है, लेकिन असली चीज सिर्फ जुलाई अगस्त और सितंबर में हैं। पहले ही किसान 83 लाख पौधे ले जा चुके हैं, इस समय मौनसून थोड़ी देरी से चल रहा है, तो ये 1.1 करोड पौधे बहुत जल्दी चले जाएंगे। हम और अधिक कर सकते थे, लेकिन हम महमारी से चिंतित थे, कि क्या हम वाकई लोगों को इसे अपनाने के लिए प्रेरित कर सकते हैं। क्योंकि हम खुद कई गावों में नहीं जा सकते थे, जैसा कि हमारी यूजना थी, एक प्रेड़ना दायक दौरा होना था, जो मुझे इन दोनों राजियों के गावों में करना था, जो मैंने नहीं किया, बड़े पैमाने पर तक्नीक और वाटसैप ग्रूपों जब आप जन्म दिन मनाते हैं, तो इसका मतलब है कि आप में जीवन को लेकर उत्सव की भावना है, अगर आपके लिए जीवन का उत्सव मनाने के कुछ माइने हैं, तो आप जो भी कर सकते हैं, आपको करना चाहिए, ये बताना मेरा काम नहीं है कि इतना दीजिए या उतना, लेकिन आपको कुछ लगातार देना चाहिए, आप में से हर कोई जो इस दर्शन पर अभी हमारे साथ है, आप कुछ कीजिए, एक महीने में एक पेड़, पांच पेड़, दस पेड़, सौ पेड़, जो भी आपकी ख्रमता है, लेकिन इससे लगातार करें, एक बार करके भूल न जाएं, क्योंकि एक चीज ये है, कि ये आपकी चेतना में होना चाहिए, ये बहुत महत्वपूर्ण है, बैलीस रुपए, अमेरिका में आप उससे कुछ भी नहीं खरीद सकते, साट सेंट, मुझे नहीं लगता कि भेकारी भी आपसे साट सेंट लेगा, वो भी एक बोर्ड लगाता है, पांच डॉलर, यहां तक कि भारत में, बैलीस रुपए में आप कॉफी भी नहीं मिलती, इसलिए पैसे की कमी नहीं है, बस लोगों से दूसरों की चिन्ता और परवा की कमी है, एक पीडी के रूप में, अगर आप मेरे जन्मदिन को मनाने के बारे में चिन्तित हैं, तो आपको समझना चाहिए, कि जन्मदिन महत्वपून है, जन्मदिन का अर्थ है जीवन की शुरुवात, अगर आप जीवन की प्रकृती से इतने प्रेरित हैं, क्योंकि बस यही हमारे पास है, आप सोच सकते हैं कि आपके पास कई चीजे हैं, आपके पास सोना है, इसे अपने सर पर रखे, आपके पास धन है, बैंक बैलन्स है, अर्बों डॉलर हैं, नहीं, आपके पास सिर्फ जीवन है, आपके पास जीवन है, इसलिए आप ये चीजें अपनी होने का नाटक कर रहे हैं, सिर्फ एक चीज, और वाकई सिर्फ और सिर्फ एक चीज आपके पास है, वो है जीवन, अगर आपको समझ में नहीं आ रहा कि मैं क्या कह रहा हूँ तो हम आपकी जान ले लेते हैं फिर अपने सिर पर अर्बों रुपए और सोने का आनंद लीजिए बस जीवन ही हमारे पास है तो कावेरी पुकारे जीवन का एक प्रतिबद उत्सव है क्योंकि पानी और मिट्टी के बिना चलो इसे एक सच्चाई बनाते हैं अगर आप एक प्रेणा के रूप में मेरे जन्मदिन का उपयोग करना चाहते हैं तो मैं खोश हूँ मुझे साल के हर दिन जन्मदिन मनाने में कोई दिक्कत नहीं है हेलो वाकई सिर्फ तीन सितंबर क्यों अगर आप चाहें तो मैं इसे चार और पांच को भी और तीन दिसंबर को भी मनाऊंगा मैं तयार हूँ मैं कह रहा हूँ अगर आप तयार हो तो प्लीज आईए इसे सच्चाई बनाए ये बहुत महत्वपून है ये मेरा काम नहीं है ये इसा फाउंडेशन का काम नहीं है ये एक पीढ़ी का काम है हमें ऐसा करना चाहिए ये बहुत जरूरी है झाहिए